Hello and welcome to electricaldose. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। गाइस आज की जो वीडियो का टॉपिक है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आप सभी लोगों के लिए। गाइस मैंने आप सभी लोगों को पहले भी बताया था कि डीआरडीओ की सेप्टेम्बर टेन की रिक्रूटमेंट आने वाली है। बहुत सारे कैंडिडेट्स को देखिए डाउट रहता है दोस्तों। इस वीडियो में थोड़ी सी लंबी वीडियो रहने वाली है, लेकिन इस वीडियो में मैं सभी डाउट आप सभी लोग के क्लियर करने वाला हूँ। कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें आपको चेक करनी होती है इसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता दूँ, क्योंकि होता क्या है दोस्तों, मैं एक से दो मिनट की वीडियो, तीन मिनट की वीडियो बनाता हूँ तो बहुत सारे कैंडिडेट्स सस्पेंस में रह जाते हैं, नहीं पता चल पाता है उन्हें। मैं अपडेट देने की जल्दी कोशिश करता हूँ, शॉर्ट में चीज़ों को बता देता हूँ, तो बहुत सारे कैंडिडेट्स परेशान हो जाते हैं कि सर आपने सही बताया है नहीं बताया, या फिर बहुत सारे कैंडिडेट्स बहुत उल्टे सीधे कमेंट करते रहते हैं। तो उन्हीं के लिए दोस्तों मैं थोड़ा सा वीडियो लॉन्ग कर रहा हूँ। वीडियो की स्पीड 2.0 कर लीजिए ताकि आपको टाइम का इशू ना लगे। चार मिनट आपको देना है, तीन चार मिनट जो भी आपको देना है 2.0 स्पीड के हिसाब से, तो वो आपको देना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, DRDO CEPTAM-10 की रिक्रूटमेंट आप सभी लोग जानते हैं कि एक बार मैंने आप वीडियो बनाई थी, बताया था कि टेंडर आउट हो चुका है। उस टेंडर में कुछ टेक्निकल रीजंस की वजह से दोस्तों जो भी उनकी प्रॉब्लम रही हो फाइनल सेटअप की, टेंडर कैंसिल हो गया। मैंने तब भी आपको बताया था कि टेंडर कैंसिल हो गया और न्यू टेंडर फिर से डाला गया था। होता क्या है दोस्तों, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे वो डीआरडीओ हो, दिल्ली मेट्रो हो, यूपीपीसीएल हो, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, कभी भी आपको उनको एग्जाम कराना होता है या न्यू वैकेंसी लानी होती है तो वो टेंडर करते हैं। टेंडर जब उन कोई भी ऑफिशियल साइट होती है, जैसे डिफेंस के अंतर्गत आता है डीआरडीओ, तो डिफेंस की अलग साइट है। डिफेंस, डिफेंस आप देख सकते हैं, defence D E F P R O C इस नाम से वेबसाइट है। आप सभी लोग स्क्रीन पे देख भी पा रहे होंगे, इस नाम से वेबसाइट है यहाँ पर डीआरडीओ की, और मतलब डीआरडीओ की नहीं कह सकते हैं आप, डिफेंस की वेबसाइट है। यहाँ पर दोस्तों होता क्या है कि जितने भी डिफेंस के अंतर्गत डिपार्टमेंट्स आते हैं, सारे लोग टेंडर यहीं डालते हैं और इसके हिसाब से कंपनियां अपना देती हैं। जो भी कंपनियां हैं, जो भी एग्जाम कंडक्टिंग कंपनियां होती हैं, वो अपना रेट वगैरह बताती हैं कि हाँ हमारा ये रेट है या फिर ये फैसिलिटीज़ हमारे हैं। तो उसी हिसाब से फिर डीआरडीओ ये निर्धारित करता है, कंपनी को सेलेक्ट करता है, उसके ऊपर कमेटी बैठती है, कंपनी सेलेक्ट होती है और फाइनली जो टेंडर के लिए जो भी कंपनी सेलेक्ट होती है वही सारा एग्जाम कराती है, वही नोटिफिकेशन आउट करती है, या फिर आप बोल सकते हैं सारी चीज़ें वो कराती है। तो दोस्तों यहाँ पर डीआरडीओ, आप सम, आप समझ रहे होंगे कि डीआरडीओ का जो टेंडर कैंसिल हुआ था उसके बाद रीटेंडर हुआ, और रीटेंडर होने के बाद दोस्तों अभी मैं आपको बताता हूँ क्या स्टेटस है न्यू टेंडर का, उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर दोस्तों हम डिफेंस जो की वेबसाइट है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं, और दोस्तों जैसे ही हम ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर एक थोड़ा सा दूसरा ओपन हो गया है, लेकिन ये ऑफिशियल वेबसाइट है। आप जो पेज, जो, जो लिंक मैं आपको दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उससे भी यही पेज खुलेगा, ठीक है। और जैसे ही आप साइड में देखेंगे तो ये देखिए, आप देख सकते हैं टेंडर स्टेटस, ये आप देख पा रहे होंगे। आपको कुछ नहीं करना है, नॉर्मली टेंडर स्टेटस पे क्लिक करना है। देखिए आप आराम से फ़ोन में भी खुद को तसल्ली देने के लिए चेक कर सकते हैं, खुद से भी चेक कर सकते हैं। सारी चीज़ें जो मैं ओपन कर रहा हूँ, सारी चीज़ें आपके भी फ़ोन में ओपन होने वाली है। आपके पास भी सोचने समझने की उतनी ही क्षमता जितनी मेरी है, आप सभी लोग पढ़ सकते हैं, सारी चीज़ों को खुद से भी जान सकते हैं। तो अभी मैं ये वेबसाइट खुल रही, थोड़ा सा नेट स्लो है तो प्रोसेसिंग थोड़ी सी स्लो हो रही है, लेकिन अभी ये जैसे वेबसाइट खुलती है मैं आप सभी लोगों को दिखाता हूँ।
देखिए दोस्तों, जैसे ही मैंने ये न्यू पेज ओपन हुआ तो आपको कुछ नहीं करना, डायरेक्ट नीचे आना है, ठीक है, ज़्यादा कुछ करना नहीं है, डायरेक्ट नीचे आना है। देखिए यहाँ पर जो सर्च क्राइटेरिया है ये डीआरडीओ के न्यू टेंडर का, मैं आपको बता दूं कि डीआरडीओ के न्यू टेंडर की आईडी है, ठीक है, 2022। आप अगर नहीं देख पा रहे होंगे तो समझ लीजिएगा 2022 आपको नीचे स्लैश करके डालना है, डीआरडीओ लिखना है, फिर तिरपन पच्चीस सोलह फिर स्लैश करके वन लिखना है। ये डीआरडीओ की न्यू टेंडर आईडी है। और यहाँ पर फिर आपको क्या करना है, ये कैप्चा फिल करना है। जो ये कैप्चा आप लोग स्क्रीन पे देख भी पा रहे होंगे कि सिक्स ई लिखा हुआ है, तो इस चलिए इसमें कैप्चे को फिल कर देता हूँ, आपको बताता हूँ कि इसके बाद आपको क्या करना है। जैसे ही दोस्तों मैंने इस कैप्चे को फिल किया, आप इसके बाद नीचे स्क्रॉल करके आएंगे हल्का सा, तो साइड में आप देखेंगे यहाँ पे सर्च का ऑप्शन होगा, तो आपको क्या करना है, इस सर्च पे क्लिक करना होगा। जैसे ही दोस्तों आप सर्च पे क्लिक करेंगे, देखिए अब हमारा जो न्यू पेज ओपन हो रहा है, आप सब लोग स्क्रीन पे देख भी पा रहे होंगे। कैप्चा फिल करने के बाद जैसे ही दोस्तों मैंने सर्च पे क्लिक किया, देखिए अब ये हमारा <clears throat> open हो गया। आप आपको नीचे आना है। देखिए आप जो मैंने टेंडर आईडी डाली थी आप मिला सकते हैं, ठीक है, खुद से भी आप देख लीजिए, जो मैंने टेंडर आईडी सर्च की थी वही टेंडर आईडी का स्टेटस हुआ है। और आप देख सकते हैं outsourcing the end to end services for computer based test CBT. Computer based test क्या होता है? कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जब कोई एग्जाम कराती है कोई कंपनी तब होता है। Of CEPTAM 10 recruitment cycle, देखिए department of defence, DRDO department of defence research and development, defence and research and development organisation, ठीक है, फाइनेंशियल बिड ओपनिंग। अब आपको ये देखिए स्टेटस का ये जो सिंबल दिया गया इस पे आपको क्लिक करना होगा। अब बाकी आपको आगे जो स्टेटस हो गया, फिर जो आगे चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ वो चीज़ें आपको यहाँ पर पता चलने वाली हैं। चलिए मैं इसके भी देख लेता हूँ। यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा सिंपली दोस्तों। यहाँ पर जैसे ही दोस्तों मैंने क्लिक किया तो आप देख सकते हैं tender, the tender status of various stages have been given below. देखिए अब क्या क्या हो चुका है, टेक्निकल बिड ओपनिंग हो गई, टेक्निकल इवोल्यूशन हो गया, फाइनेंशियल बिड ओपनिंग हो गई, अभी फाइनेंशियल इवोल्यूशन होना बाकी है। ये चीज़ आप स्क्रीन पे देख भी पा रहे होंगे, ये सारे प्रोसेस हो चुके हैं दोस्तों। आपकी टेक्निकल बिड ओपनिंग हो चुकी है, टेक्निकल इवोल्यूशन हो चुका है, और इसके अलावा आप देख सकते हैं फाइनेंशियल बिड ओपनिंग भी हो गई है, फाइनेंशियल इवोल्यूशन होना बाकी है जब आपको फाइनेंशियली पूरा क्लियर हो जाएगा। देखिए क्लिक here to view, यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, स्क्रीन पे देख भी पा रहे होंगे दोस्तों। Click here to view all stages summary details, यहाँ पे आप जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों, देखिए जैसे ही आप न्यू पेज ओपन करेंगे यहाँ पर आपका आप क्या दिखने वाला है, ये पूरी टेंडर की समरी ओपन हो गई आपके सामने। आप देख सकते हैं यहाँ पर कितनी कितनी कंपनियों ने जब डीआरडीओ टेंडर निकाला था, कितनी कितनी कंपनियों ने अप्लाई किया था। देखिए एपटेक ने अप्लाई किया था, एडु एडुटी ने किया था, आप देख सकते हैं ये एपटेक एडुकेटी ने किया था और सिफी टेक्नोलॉजीज लिमिटेड ने किया था। बिड नंबर इनका अलग अलग ये है, देखिए सब रिजेक्टेड है, एपटेक का लिमिटेड है, एडुकेटी का रिजेक्टेड है और Sify technologies limited admitted finance यही एडमिट की गई है। और 22 जुलाई का ये स्टेटस अपडेट है, 22 जुलाई को इन्होंने इस कंपनी ने एडमिट कर लिया था या 22 जुलाई को इस, इस कंपनी को ही सिलेक्ट कर लिया था सिफी टेक्नोलॉजीज का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टेक्निकल भी यहाँ पे अलग अलग चीज़ें और दी गई हैं।
बाकी और छोटी मोटी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोडेड हैं, आप उन्हें भी पढ़ सकते हैं, सारी चीज़ों को यहाँ पे जान सकते हैं कि क्या क्या चीज़ें दी गई हैं। देखिए दोस्तों, सभी चीज़ों को मैंने एक एक पॉइंट में आप सभी लोग को बताया है, डिस्कस किए, ताकि कोई भी पॉइंट आप मिस ना कर सकें। अगर आपको खुद से भी सर्च करना है, मैंने सब कुछ टेंडर आईडी वगैरह सब कुछ एक एक पॉइंट को इंडिकेट करके बताया हुआ है। अब बात कर लेते हैं कि वैकेंसीज आने की पॉसिबिलिटीज़ कब तक हैं। देखिए दोस्तों, जिस तरह से अभी ये कार्य प्रक्रिया तेजी चल रही है, हालांकि अगर टेंडर पहले जो आया था और वो कैंसिल नहीं हुआ होता तो अब तक फुल नोटिफिकेशन आने के पूरे पूरे चांसेस थे इस महीने के लास्ट लास्ट तक। लेकिन अभी थोड़ा सा आप सभी लोग जानते हैं लेट हो रहा है, तो मुझे लगता है दोस्तों कि सितंबर माह, मिड सितंबर माह या स्टार्टिंग अक्टूबर तक आपका फुल नोटिफिकेशन DRDO CEPTAM-10 का आउट हो जाएगा। भरोसा रखिए, वैकेंसी जरूर आएगी। मेरे एंड से दोस्तों जितनी इन्फॉर्मेशन होती है, चाहे वो छोटी हो चाहे वो बड़ी हो, मैं आप सभी लोग को प्रोवाइड करता हूँ। कभी-कभी कुछ लोगों के लिए वो बेनिफिशियल नहीं होती तो वो कमेंट करते हैं कि सर ये मत बताया करिए, वो मत बताया करिए, लेकिन हर वीडियो कहीं ना कहीं किसी ना किसी को बेनिफिशियल होती है। बहुत सारे लोग डीआरडीओ के लिए पढ़ाई करते हैं और उनका सपना होता है डिफेंस सेक्टर में डीआरडीओ को ज्वाइन करना। वो सेप्टम 10 की रिक्रूटमेंट काफ़ी लंबे समय से नहीं आई है। DRDO CEPTAM-9 की रिक्रूटमेंट दो हज़ार एटीन में I think I थी, उसके बाद से नहीं आई है, तो अपनी तैयारी को छोड़ के बैठे हुए हैं। तो वो लोग तैयारी करना चालू कर दे, किसी भी चीज़ को मत देखें, क्योंकि भाई मैंने आपको टेंडर वगैरह सब कुछ दिखा दिया है। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए टेंडर भी है, आपको ये भी मैंने दिखा दिया है। वैकेंसी किस किस के लिए आती है इसको भी थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। देखिए वैकेंसी दोस्तों आपकी डिप्लोमा वालों के लिए होती है, IT वालों के लिए आती है, इसके अलावा नॉन टेक्निकल वैकेंसियाँ होती हैं डीआरडीओ में। तो ये एस अगर आपके पास नोटिफिकेशन नहीं है तो आप सर्च भी कर लीजिएगा, आपको सेप्टम 9 की ऑफिशियल नोटिफिकेशन मिल जाएगा, जहाँ पे S T A B senior technical assistant B के डिप्लोमा वालों के लिए रिक्रूटमेंट आती है, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक सभी ब्रांचेस के लिए आती है वैकेंसी। काफ़ी अच्छी पोस्ट होती है, बयालीस सौ पे ग्रेड होता है, पैंतीस हज़ार चार सौ का यहाँ पर बेसिक रहता है। तो एक अच्छा मौका है अगर आप डीआरडीओ में जाना चाहते हैं और आपके पास अभी से मैं आपको अपडेट दे रहा हूँ, I think मैंने एक से डेढ़ महीने से पहले अपडेट देना चालू कर दिया था कि DRDO CEPTAM-10 की रिक्रूटमेंट बहुत जल्दी आने वाली है। तो एक अच्छा मौका है, अगर आप इस सारी अपडेट्स के बाद भी अपनी तैयारी को पीछे छोड़ते हैं तो ये आपकी गलती है, मेरा काम है, मैंने आपको अपडेट दे दिया। तो और अगर आप कुछ एक्सपेक्ट करते हैं दोस्तों इस चैनल से तो आप जरूर कमेंट सेक्शन में अपने विचार बताइए कि अगर मेरे अंदर या फिर इस चैनल में कुछ आपको लगता है कि ये इंप्रूवमेंट हो सकता है तो आप जरूर कमेंट सेक्शन में अपने विचार जरूर बताइएगा, उन चीज़ों को भी सुधार किया जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching this video, see you next time.